नमस्कार दोस्तों, All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। यहां पर आपके लिए लेकर आ गए हैं पिछले 30 साल से भारत के सभी एग्जामों में बार बार पूछे जा रहे gk के क्वेश्चन। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको, आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप SSC gd दे रहे हैं, अपने स्टेट लेवल का यूपी के हों, बिहार के हों, झारखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कहीं के भी, मध्य प्रदेश में भी बहुत सारी वैकेंसी निकली है, पटवारी की निकली है और भी अदर वैकेंसी निकली है, ठीक है, वन रक्षक वगैरह, हर बिहार में मद निषेध वगैरह। आप यदि शिक्षक पात्रता परीक्षा की भी तैयारी कर रहे हैं, टेट की तैयारी कर रहे हैं, ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अच्छे से इनको रट लेना है। हमारे चैनल पर कम समय में आपको ज़्यादा क्वेश्चन कराए जाते हैं, इसलिए चैनल से जो भी पहली बार जुड़ा है जरूर सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों कई लोग बोलते हैं नोटिफिकेशन नहीं मिलता, तो नोटिफिकेशन इसलिए नहीं मिलता क्योंकि आपने सब्सक्राइब करने के बाद एक बाजू में ऑल का नोटिफिकेशन होता है, घंटी बनी होती है, उसको भी ओ, जो है आपको ओके करना पड़ेगा, क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। फिर आपको वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए, तापमान में वृद्धि होने से वायु की तापीय चालकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो तापमान में वृद्धि होने से वायु की तापीय चालकता, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, घट जाएगी, इसको याद कर लेना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बा या बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो, बिना उपग्रहों वाला ग्रह इनमें से कौन सा है? बुध, शुक्र या दोनों? तो बुध और शुक्र दोनों ऐसे उपग्रह हैं, दोनों ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, बुध और शुक्र दोनों के कोई भी उपग्रह नहीं है। बिल्कुल दिमाग में बैठा लो, वेरी आईएमपी क्वेश्चन है, जियोग्राफी से संबंधित क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, तालाबों और कृत्रिम जलाशयों में मत्स्य प्रजनन प्रक्रिया को इनमें से क्या कहा जाता है? तो तालाबों और जलाशयों में यदि आप मछली पालन करते हैं तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है आपका, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं pisciculture, option number D pisciculture प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मलेरिया के कीटाणु की खोज किसने की थी? तो मलेरिया का जो कीटाणु है उसका खोज करने का श्रेय जाता है आपका रोनाल्ड रॉस को। Option number A Ronald Ross प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहां पर स्थित है? तो नेशनल केमिकल लेबोरेटरी ये आपकी पुणे में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी पुणे राइट आंसर है प्रश्न के लिए। भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र कहाँ स्थित है? तो भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र ये आपका गोवा में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी गोवा प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फ्यूज के पदार्थ का होना चाहिए क्या? तो जो फ्यूज बना होता है, फ्यूज में जो तार लगा रहता है उसका निम्न गलनांक होना चाहिए, मतलब जैसे ही शॉर्ट सर्किट हुआ जल्दी टूट जाना चाहिए, नहीं तो आग लग सकती है। फ्यूज उड़ जाए ज़्यादा अच्छा रहता है, आग लगने से बच जाती है शॉर्ट सर्किट में। अगला क्वेश्चन देखिए, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? तो आधुनिक वर्गीकरण का पिता लीनियस को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी लीनियस राइट आंसर है प्रश्न के लिए। बहुत ऊंचाई पर वायु कंप्रेसर का निष्पादन समुद्र तल की तुलना में कैसा होगा? तो अधिक ऊंचाई पर जाओगे तो वायु कंप्रेसर निम्न होगा, क्योंकि वहां पर पेड़, जो आप ज़्यादा ऊंचाई पर चले जाओगे ना तो पर्वतों पर पेड़ कम होते हैं, पहाड़ यदि पेड़ वेड़ कम होंगे, ज़्यादा ऊंचाई पर जाने पर ऑक्सीजन भी कम हो जाएगा, इसलिए कंप्रेसर वायु कंप्रेसर का निष्पादन समुद्र तल की तुलना में जो है निम्न होगा। सबसे आघात वर्धनीय धातु इनमें से कौन सी कहलाएगी? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं क्वेश्चन नंबर दस में, सबसे आघात वर्धनीय मतलब पीट पीट कर इसको जितना चाहे उतना पतला कर सकते हैं, तार बना सकते हैं, चादर बना सकते हैं आप। सोना, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सोना बिल्कुल पीट पीट कर इसको बिल्कुल पतला कर सकते हैं, राइट आंसर हो जाएगा। किसी पदार्थ का वह केंद्र जहाँ उसका संपूर्ण भार प्रभावी होता है उसको क्या कहा जाता है? तो केंद्र जहाँ पर पूरा संपूर्ण भार प्रभावी हो पदार्थ का, उसको पदार्थ का गुरुत्व केंद्र कहेंगे। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी गुरुत्व केंद्र प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। NaOH सूत्र वाले यौगिक का सामान्य नाम क्या है? तो NaOH वाले जो सूत्र है इसका सामान्य नाम होता है आपका कास्टिक सोडा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए कास्टिक सोडा राइट आंसर है प्रश्न के लिए। नेत्र गोलक किस सेट द्वारा चालित होता है? तो आपका जो नेत्र गोलक है ये छह मांसपेशियों के सेट द्वारा चालित होता है। ऑप्शन नंबर बी छह मांसपेशियों से नेत्र गोलक चालित होता है। हैबर की प्रक्रिया किसके निर्माण में प्रयुक्त होती है? तो हैबर विधि आपने सुना होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अमोनिया के निर्माण में प्रयुक्त होती है। ऑप्शन नंबर डी अमोनिया प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। किसी पदार्थ की आंतरिक ऊर्जा निर्भर करती है किस पर? तो किसी भी पदार्थ की आंतरिक ऊर्जा उसके तापमान पर निर्भर करेगी। ऑप्शन नंबर ए तापमान पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप क्वेश्चन देख रहे हो कितने शानदार क्वेश्चन लेकर आए हैं। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, तीस साल से बार बार रिपीट हो रहे हैं तो आपको भी पूछे जा सकते हैं। दोस्तों हमने इसकी एक पीडीएफ बना ली है। पीडीएफ क्या होती है? तो आप मोबाइल पर किताब जैसे इसको पढ़ सकते हैं, पीडीएफ को मोबाइल पर, लैपटॉप पर, कंप्यूटर पर। और हमने दस हजार क्वेश्चन बना ली हैं आपके लिए। आप सभी के gk gs की स्ट्रॉन्ग करने की जिम्मेदारी हमारी है। मिक्स क्वेश्चन बनाए दस हजार, आपको कहीं भी ये दस हज़ार क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। और ये तीन सौ रुपये की पीडीएफ है जिसको आप मोबाइल पर प्राप्त कर सकते हो, व्हाट्सएप पर प्राप्त कर सकते हो, लेकिन हम सभी को निन्यानवे रुपये में दे रहे हैं। पूरे यूट्यूब पर आपको ये पीडीएफ नहीं मिलेगी, नाइन्टी नाइन रुपये में ये दस हज़ार क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं। और इसको पढ़ के आप अपने एग्जाम की तैयारी अच्छी कर सकते हो। इसमें से कई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, व्हाट्सएप पर आपको चाहिए, फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से आप पेमेंट करके ये पीडीएफ ले सकते हो। नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना, इसमें फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम तीनों है। व्हाट्सएप पर बात कर लेना, जिस जिसको पीडीएफ चाहिए 99 में ले लो, अभी ऑफर चल रहा है, पता नहीं कब तक है, फिर से तीन सौ रुपये हो जाएगा प्राइस। जिसको भी लेना है पीडीएफ व्हाट्सएप पर संपर्क कर लेना, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इससे पूछा गया कि राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिसर की स्थापना कब हुई थी? तो राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिसर, इसकी जो स्थापना हुई थी ये हुई थी आपकी पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे में। ऑप्शन नंबर बी पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे राइट आंसर है। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह इनमें से कौन सा है? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए सभी को पता है, आज का सबसे इजी क्वेश्चन, चंद्रमा हमारी पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। डीएनए की खोज किसके द्वारा इनमें से की गई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो डीएनए की खोज की गई थी आपकी वॉटसन और क्रिक। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, वॉटसन और क्रिक के द्वारा डीएनए की खोज की गई थी।
रात्रि के समय आकाश में कौन सा रंग, ग्रह लाल दिखाई देता है? तो रात्रि के समय आकाश में आपको यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा मंगल ग्रह लाल दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर ए मंगल ग्रह राइट आंसर हो जाएगा। आपको एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, कमेंट करके बताना, चार ऑप्शन यही रहेंगे आपके कि पृथ्वी की जुड़वा बहन इनमें से किस ग्रह को कहा जाता है? मंगल, बृहस्पति, बुध और शुक्र में से पृथ्वी की जुड़वा बहन इनमें से किस ग्रह को कहा जाता है? ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है, आप में से कई लोग जानते भी होंगे। कमेंट करके बताओ कि पृथ्वी की जुड़वा बहन इन ग्रहों में से किस ग्रह को कहा जाता है, कमेंट जरूर करना। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की कैसी होती है? तो गोलीय दर्पण की जो फोकस दूरी होती है उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होगी। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आधी राइट आंसर हो जाएगा। निम्न विद्युत चुंबकीय तरंगों में किसकी आवृत्ति अधिकतम होगी? तो यहाँ पर आपको जो विद्युत चुंबकीय तरंगें दी गई हैं इसमें से अवरक्त किरणों की जो है आवृत्ति अधिकतम होगी। ऑप्शन नंबर डी अवरक्त किरणों की आवृत्ति अधिक होगी। मलेरिया रिसर्च सेंटर इनमें से कहां पर है? कलकत्ता, दिल्ली, मुंबई या मद्रास? तो मलेरिया रिसर्च सेंटर ये आपका दिल्ली में है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी दिल्ली प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक किसे कहा जाता है? तो आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से Joseph Lister, option number A right answer हो जाएगा आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी के जनक। कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा कोशिकाओं का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाएगा। ऑप्शन नंबर सी साइटोलॉजी ये आपका कोशिकाओं का अध्ययन कहलाता है। मैनोमीटर यंत्र का उपयोग इनमें से किसे मापने में होता है? तो मैनोमीटर यंत्र जो होता है आपका ये गैसों का दाब मापने के लिए यूज होता है। यहां पर ऑप्शन नंबर ए गैसों का दाब मैनोमीटर नामक यंत्र से मापा जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है कि इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति इनमें से क्या कहलाएगी? तो जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं उसकी प्रवृत्ति आपकी कहलाएगी अवकरण। इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति को अवकरण कहला कहते हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर भी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। ध्वनि किस रूप में यात्रा करती है? तो जो ध्वनि है ये आपकी अनुदैर्ध्य तरंगों के रूप में यात्रा करेगी। ऑप्शन नंबर बी अनुदैर्ध्य तरंगों के रूप में ध्वनि यात्रा करती है। निम्नलिखित में से किसके ध्वनि, किससे ध्वनि का संचरण नहीं हो सकता? तो जो ध्वनि का संचरण है ये आपका निर्वात से नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर सी निर्वात से ध्वनि का संचरण नहीं हो सकता। सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व कौन सा है? तो सभी अम्ल आप देखेंगे तो हाइड्रोजन जो है सबसे अधिक समान तत्व है। ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन जो है ये सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व होता है। नाभिकीय रिएक्टर के विनिर्माण में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अनिवार्य है? तो जो नाभिकीय रिएक्टर होता है उसके विनिर्माण में जर्मेनियम आवश्यक तत्व है। Option number C germanium right answer है। इंसुलिन की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई? तो जो इंसुलिन है इनमें से जो ऑप्शन दिए गए हैं बैटिंग एवं बेस्ट के द्वारा इंसुलिन की खोज की गई। ऑप्शन नंबर ए बैटिंग एवं बेस्ट प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है।
किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑर्निथोलॉजी में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है। Option number B ornithology right answer है। पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में आपका ऑक्सीजन तत्व पाया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, ऑक्सीजन पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व की बात हो रही है, याद रखना। अंगूरों का उत्पादन किससे संबंधित होता है? तो अंगूरों का उत्पादन कहलाता है आपका विटीकल्चर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, विटीकल्चर जो है ये अंगूरों के उत्पादन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें पूछा गया आपसे कि E बराबर एम सी स्क्वायर इसको किसने प्रतिपादित किया था? तो E बराबर एम सी स्क्वायर आइंस्टाइन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। ऑप्शन नंबर बी आइंस्टाइन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा E बराबर एम सी स्क्वायर के लिए। उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो आपका जो उत्तल दर्पण होता है उसमें काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है और सीधा प्रतिबिंब बनता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी काल्पनिक और सीधा प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो कोशिका जो है, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं आपके स्लाइडन और स्वान के द्वारा कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। रडार का अर्थ इनमें से क्या होता है? तो ये रडार जो है आपका यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, रडार का अर्थ होता है आपका radio detection and ranging. Option number यहाँ पर radio detection and ranging right answer है। पीएच मान का निर्धारण किसने किया था? तो जो पीएच मान है इसका निर्धारण आपका, इसका निर्धारण जो है सारेसन ने किया है। ऑप्शन नंबर डी सारेसन के द्वारा पीएच मान का निर्धारण किया गया है। कीटों के बारे में अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो कीटों के बारे में जो अध्ययन होता है इसको एंटोमोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी एंटोमोलॉजी ये कीटों के बारे में अध्ययन कहलाता है। रेडियम प्राप्त किया जाता है इनमें से किससे? तो जो रेडियम है ये आपका पिच ब्लेड से प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी रेडियम जो है पिच ब्लेड से प्राप्त किया जाता है। सोनार मुख्यतः उपयोग किया जाता है किसके द्वारा? तो सोनार का उपयोग समुद्री यात्रियों के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी समुद्री यात्रियों के द्वारा सोनार का मुख्यतः उपयोग किया जाता है। ऑक्सीजन को किस रूप में परिभाषित किया गया है? तो ऑक्सीजन जो है ये इलेक्ट्रॉनों की हानि कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी इलेक्ट ऑक्सीकरण, माफ कीजिएगा ऑक्सीजन बोल दिया मैंने, माफ कीजिएगा, ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन इंग्लिश में बोलते हैं इसको, इलेक्ट्रॉनों की हानि ऑक्सीकरण या ऑक्सीडेशन कहलाता है। कैलामाइन एक अयस्क है इनमें से किसका? तो जो कैलामाइन है यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से आपका जिंक का अयस्क है कैलामाइन। ऑप्शन नंबर यहां पर भी जिंक का अयस्क राइट आंसर है। सबसे अधिक उपग्रह वाला ग्रह इनमें से कौन सा है? तो सबसे अधिक उपग्रह जो हैं अब शनि के हो गए, पहले बृहस्पति के थे लेकिन अब शनि के सबसे ज्यादा उपग्रह हो गए हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है?
तो ट्रांसफार्मर जो है ये आपका चुंबकीय प्रेरण पर कार्य करता है। ऑप्शन नंबर बी, चुंबकीय प्रेरण पर ट्रांसफार्मर कार्य करता है। नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? तो जो नेत्र रोग का चिकित्सक है ये आपका ऑप्था ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी, ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट, ये नेत्र रोग का चिकित्सक होता है। शैवालों का अध्ययन इनमें से क्या कहलाएगा? तो जो शैवाल होते हैं उसका अध्ययन कहलाता है आपका phycology. Option number A, phycology के तहत शैवालों का अध्ययन किया जाता है। प्रकाश तरंग किसका उदाहरण है? तो आपकी जो प्रकाश तरंग है ये विद्युत चुंबकीय अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर बी, विद्युत चुंबकीय अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है प्रकाश तरंग। निम्न में किसका प्रयोग दर्पण को चमक देने के लिए होता है? तो दर्पण को चमक देने के लिए आपका सिल्वर नाइट्रेट का यूज किया जाता है। Option number A, silver nitrate, इसका यूज दर्पण को चमक देने के लिए किया जाता है। बैरोमीटर में पारे के ऊपर के स्थान में थोड़ी आर्द्रता प्रवेश कराने पर क्या होगा? तो बैरोमीटर में पारे के ऊपर के स्थान पर थोड़ी आर्द्रता यदि प्रवेश करेगी तो पारे का स्तंभ गिर जाएगा। ऑप्शन नंबर ए, पारे का स्तंभ गिर जाएगा, राइट आंसर है। अम्ल का स्वाद कैसा होता है? तो जो अम्ल होता है उसका स्वाद आपका खट्टा होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी खट्टा होता है, अम्ल का स्वाद राइट आंसर है। सूर्य में नाभिकीय ईंधन के रूप में क्या रहता है? तो सूर्य के अंदर नाभिकीय ईंधन के रूप में आपका हीलियम रहता है। ऑप्शन नंबर ए, हीलियम जो है सूर्य में नाभिकीय ईंधन के रूप में रहता है। मेलाकोनाइट इनमें से किस धातु का खनिज है? तो मेलाकोनाइट जो है ये आपका तांबे का खनिज है। ऑप्शन नंबर ए, तांबे का खनिज है मेलाकोनाइट। शरीर के द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो शरीर के अंदर दूसरी सबसे बड़ी जो ग्रंथि है ये आपकी अग्नाशय ग्रंथि है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी, अग्नाशय ग्रंथि शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। विकासवाद का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो जो विकासवाद का सिद्धांत है ये आपका चार्ल्स डार्विन के द्वारा दिया गया है। Option number B, Charles Darwin ने विकासवाद का सिद्धांत दिया है। लंदन में स्थित इंडिया हाउस की स्थापना किस वर्ष की गई? तो लंदन में स्थित इंडिया हाउस, इसकी स्थापना आपका 1905 में की गई है। ऑप्शन नंबर बी 1905, इसमें लंदन में स्थित इंडिया हाउस की स्थापना की गई है। भारत तथा चीन के बीच पंचशील समझौता पर हस्ताक्षर कब हुआ? तो भारत और चीन के बीच में पंचशील समझौता 19 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन में हस्ताक्षर हुआ है। ऑप्शन नंबर बी 19 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन में पंचशील समझौते पर हस्ताक्षर हुआ है। सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है, यह किसकी उक्ति है? तो सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है, ये जो उक्ति है यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका तो यहाँ पर आपके ये तीन ऑप्शन गलत है। याद रखना वॉल्टेयर की ये उक्ति है। वॉल्टेयर ने कहा था कि सौ चूहों के अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम होता है। यहाँ पर आपके तीन ऑप्शन गलत है, चौथा ऑप्शन जो दिया नहीं गया वही सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, पुनर्जागरण का प्रारंभ किस देश से हुआ था? तो पुनर्जागरण का जो प्रारंभ हुआ था ये आपका इटली से हुआ था। यहाँ पर option number B Italy right answer है। दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? तो दिल्ली सल्तनत का जो आखिरी शासक था वो था आपका इब्राहिम लोधी। यहाँ पर option number D Ibrahim Lodi Delhi सल्तनत का आखिरी शासक था। विश्व शाकाहारी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व शाकाहारी दिवस ये आपका तीन अक्टूबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए, तीन अक्टूबर को विश्व शाकाहारी दिवस मनाया जाता है। लव म्यूजियम किस देश में स्थित है? तो लव म्यूजियम ये आपका फ्रांस में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, फ्रांस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला था। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सिराजुद्दौला प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। प्याज का खाद्य अंश इनमें से कौन सा होता है? तो प्याज का खाद्य अंश जो है आपका ये है तना। ऑप्शन नंबर डी तना प्रश्न के लिए राइट आंसर है। लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? तो लखनऊ के अंदर अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी बेगम हजरत महल के द्वारा उसका नेतृत्व किया गया था। Option number B Begum Hazrat Mahal right answer है। चे, आपका चेका का संगठन किसने किया था? तो चेका का संगठन यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, ये Lenin, option number A Lenin के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए लेनिन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। द फॉल ऑफ मैन किनकी प्रमुख कृति है? तो द फॉल ऑफ मैन यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, ये माइकल एंजेलो की प्रमुख कृति है। यहां पर option number D Michelangelo right answer है प्रश्न के लिए। चिली की राजधानी कहां पर है? तो चिली की राजधानी आपकी Santiago, option number D Santiago Chile की राजधानी है। अहोम विद्रोह किस राज्य में हुआ था? तो आपका जो अहोम विद्रोह हुआ है ये आपका असम राज्य में हुआ था। ऑप्शन नंबर यहां पर ए असम राज्य राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। भारतीय दलहन अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? तो भारतीय दलहन अनुसंधान केंद्र ये आपका कानपुर में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी कानपुर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। विश्व में सर्वाधिक भारी धातु कौन सी है? तो विश्व की सर्वाधिक जो भारी धातु है ये आपकी ओस्मियम धातु है, ये विश्व की सर्वाधिक भारी धातु है, राइट आंसर है। मोपला विद्रोह किस राज्य में हुआ था? तो मोपला विद्रोह आपका ये केरल राज्य में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए केरल राज्य राइट आंसर है। पीपल वृक्ष सबसे अधिक कौन सी गैस छोड़ती है, छोड़ता है? तो पीपल वृक्ष सबसे अधिक छोड़ता है आपका oxygen. Option number C oxygen बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
भारत का प्रथम समाचार पत्र का प्रकाशन कब हुआ था? तो भारत का सबसे पहला समाचार पत्र ये 1780 में प्रकाशित हुआ था। यहाँ पर ऑप्शन नंबर 1780 राइट आंसर है प्रश्न के लिए। शब्द चकर किस खेल में प्रयोग किया जाता है? तो शब्द चकर ये आपका पोलो में प्रयोग किया जाता है। Option number D polo right answer है प्रश्न के लिए। अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम के समय अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम के समय अंग्रेजों का जो सेनापति था वो था लॉर्ड कॉर्नवालिस। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर है। अहिल्याबाई होलकर की राजधानी कहाँ थी? तो अहिल्याबाई होलकर इनकी राजधानी आपकी माहेश्वर थी। ऑप्शन नंबर ए, इंदौर का भी पूरा एरिया इनसे संबंधित है। अहिल्याबाई होलकर की राजधानी लेकिन माहेश्वर थी। Option number A right answer है। अलबरूनी का मूल नाम क्या था? तो अलबरूनी का मूल नाम था आपका Abu Raihan. Option number D Abu Raihan Alberuni का मूल नाम था। कार्य करने की दर क्या कहलाती है? तो कार्य करने की जो दर होती है यह आपकी शक्ति कहलाती है। ऑप्शन नंबर सी शक्ति राइट आंसर है। खट्टे फलों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो खट्टे फलों में आपका सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो मानव रक्त का पीएच मान 7.4 होता है। Option number C 7.4 right answer है। यूनिसेफ दिवस कब मनाया जाता है? तो यूनिसेफ दिवस ये आपका 11 दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर एक 11 दिसंबर को यूनिसेफ दिवस मनाया जाता है। बौद्ध धर्म मानने वालों की संख्या सबसे अधिक किस राज्य में है? तो बौद्ध धर्म मानने वालों की संख्या सबसे अधिक महाराष्ट्र राज्य में है। ऑप्शन नंबर बी महाराष्ट्र राज्य राइट आंसर है। किस अभिनेत्री को वीनस की मूर्ति के नाम से जाना जाता है? तो वीनस की मूर्ति के नाम से मधुबाला को जाना जाता है। मधुबाला ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। फ्रांस में राष्ट्रीय दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो फ्रांस में राष्ट्रीय दिवस हर साल 14 जुलाई को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी 14 जुलाई राइट आंसर है। हजरत बल दरगाह कहां पर स्थित है? तो हजरत बल दरगाह ये आपकी जम्मू कश्मीर में स्थित है। Option number A Jammu Kashmir right answer है। विश्व का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश यह आपका Afghanistan. Option number B Afghanistan right answer है। दिल्ली का प्राचीन नाम क्या था? तो दिल्ली का प्राचीन नाम योगिनीपुर था। ऑप्शन नंबर बी योगिनीपुर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। टीपू सुल्तान के पिता का नाम क्या था? तो टीपू सुल्तान के पिता का नाम आपका हैदर अली था। Option number D Hyder Ali right answer है। प्रथम एशियाई खेल में भारत को कौन सा स्थान मिला था? सबसे पहले एशियाई खेल में भारत को दूसरा स्थान मिला था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन को किस नाम से जाना जाता है?
तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन को फ्रियॉन के नाम से भी जाना जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। डीएनए जांच केंद्र कहाँ है? तो डीएनए जांच केंद्र ये आपका हैदराबाद में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी हैदराबाद प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। किसी पदार्थ की आंतरिक ऊर्जा निर्भर करती है किस पर? तो किसी भी पदार्थ की आंतरिक ऊर्जा तापमान पर निर्भर करेगी। ऑप्शन नंबर ए तापमान राइट आंसर है। तापमान में वृद्धि होने से वायु की तापीय चालकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो वायु की तापीय चालकता घट जाएगी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। इंसुलिन की खोज किसके द्वारा की गई? तो इंसुलिन की खोज करता है आपके बैटिंग एवं best. Option number A batting एवं बेस्ट राइट आंसर है। राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिसर की स्थापना कब हुई थी? तो राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिसर 15 अक्टूबर 1990 में इसकी स्थापना हुई थी। डीएनए की खोज किसके द्वारा की गई? तो डीएनए की खोज करते हैं आपके वॉटसन और Crick. Option number C. Malaria के कीटाणु की खोज किसने की? तो मलेरिया के कीटाणु Ronald Ross, option number A. और ये आज का आखिरी क्वेश्चन जिसका आंसर आप कमेंट करके बताएंगे। और ये क्वेश्चन हमने आज पढ़ाया है उसी में से है, अभी आपको पढ़ा चुका हूं ये क्वेश्चन। आंसर करके बताइएगा कि विद्युत चुंबकीय तरंगों में से किसकी आवृत्ति अधिकतम होगी। यहाँ पर आपको जो विद्युत चुंबकीय तरंगें दी गई हैं इसमें से किसकी आवृत्ति अधिकतम होगी, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर सबसे पहली बार यदि आप आए हैं तो रोज ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं सुपर फास्ट कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। जिसको पीडीएफ चाहिए नीचे दिए गए नंबर संपर्क कर लो। नाइन्टी नाइन रुपये में दस हज़ार gk gs के क्वेश्चन मिलेंगे, जरूर संपर्क कर लेना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।